एक मेवात से हमेले है हमेले तो क्या ऐसे बेपराणी है मामन खान विदायक बोलता अपने आपको वो कभी इदर गूम रहा कभी उदर गूम रहा बोकता बोकता गूम रहा कभी गोरक्स को गुंडे बताता है कभी कुछ बताता है मामन خان विदायकों फिर मिली जान से मारने की धमकी, एस पी नुहू से मिले कौंगेस विदायक, विदानसबा मे छहतर के माहॉल को खराब करने वाले असमाजिक तत्तों के खिलाब पिरोजपर जिर्काव विदानसबा से कौंगेस विदायक मामनखान इंजीनियर को आवाज मेंगा पढ़ता दिखाई दे रहा है असमाजिक तत्तो सोसल मीडिया पर वीडियो वाइरल कर उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं इससे कॉंग्रेस विदायकों में ही नहीं बलकि इलाके के लोगों में भी भारी रोस है कॉंग्रेस विदायक दल उपनेता चौधरी आपताव एमन एवम विदायक मामन खान इंजीनियर ने सुकुरवार को पुलिस कप्तान वरुन सिंगला से मुलकात कर अग्यात सक्स के खिलाब ठोस कानूनी कार रवे करने की मांगी है विदायक को दमकी का यह कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी गोरक्षा बजरंग दल के सदस्यों के खिलाब आवाज उठाने पर विदायक मामन खान इंजीनियर को पहले भी जान से मारने की दमकी दे जा चुकी है खास बात यह है कि हरियाना में चुने हुए पिर्तिनिंदियों को बार बार असमाजिक तत्य खुले आम धमकिया दे रहे हैं लेकिन कानून का सक्ती का डंडा उन पर चलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए उनके होसले दिन पिर्ति दिन बुलंद होते जा रहे हैं विदायक ममन खान इंजीनियर ने कहा है कि हाल ही में उन्हें सोसल मीडिया पर वीडियो वाइरल कर एक अग्याद सक्स ने विदान सबा में आवाज उठाने पर जान से मारने की धमकी दी है जिसके बारे में पुलिस कप्तान नुहू, डी सी नुहू, सियाइडी पिर्मुक हरियाना, डी जी पी हरियाना, गिरह मंत्री हरियाना, मुक्हे मंत्री हरियाना को उनकी तरफ से शिकायत दे जा चुकी है उन्होंने कहें कि धमकी देना अलग बात उसे हकीकत में करना अलग बात वहे भी कोई कमजोर नहीं है जनता के नुमाइंदे हैं इस खबर के बारे में आपकी क्या राय आप हमें कुमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आपने अभी तक डिटीवी न्यू चैनल को सब्सक्र से कुछ एसे माजी को ता तो लोगों के साथ गुंडागर्दी करें थे कानून को अपना हाथ में ले रखा था उनके खिलाब में विधान सबाब में बोला था तो उसके पश्चाथ अंजान में एक ती जिसका वीडियो वाइरल हुआ है और जो जान से मारने की धंकी देरा कि चार सितंबर को हमें महा पंचात करेंगे हमिताक मामन खान को देखेंगे उसको लेकर मैंने सब को इसकी कंप्रेंट कर दिये मुख्य मंत्री डीजीपी स्पीकर सार और अपने सब्सक्राइब करेंगे उससे पहले भी कुछ ऐसे समाजी तत्तों ने मुझे को धंकी दी थी तो मैंने सुछते चलो ठीक है टाइम आएकर सब ठीक हो जाएगा लेकिन अभी अपनी सब कि तो इनके खिलाब ज़रू से ज़रू कारवाई कराओं चलो वो कहने में और करने में बहुत इंतर है को इसी बात ना कमजोर कोई भी नहीं है तो पलीस ही बताएगी पलीस एसपी साब ही बताएगा आप पूछोंगे दूस्ते की उसके कुछ पहचान हो पाई नहीं पाई है मैंने लिकिन को भेज दिया है एसपी साब ने कर दो दो पाई है नहीं है यह है तो पहचान है।